हेलो एवरीवन, कैसे हैं? I hope आप लोग ठीक होंगे और अच्छे होंगे। मैं हूं शिवानी, आप लोग को स्वागत करती हूं अपने वीडियो में। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो है फ्रेंड्स, इस तरीके से डबल ब्लैंकेट को लेकर है। तो देखिए, इस तरीके से डबल ब्लैंकेट है, जैसे हम इसे साफ़ करने के लिए सोचते हैं और फिर सोचने के बाद माथा भारी हो जाता है कि इसे हम साफ़ करेंगे कैसे। तो आज हम आप लोग के साथ शेयर करेंगे कि डबल ब्लैंकेट को हम किस तरीके से धोएं मशीन में। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग पूरा वीडियो देखें तभी पता चलेगा। और बहुत ही आसान तरीका है, बहुत ही जल्दी आप धो सकते हो। पाँच मिनट के अंदर ही आपका ये कम्बल धोआ जाएगा, सूख जाएगा और सही तरीके से आप रख भी सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, आप लोग इस वीडियो में बने रहें। और देखिए फ्रेंड्स, ये जो है डबल ब्लैंकेट है, आप देख रहे हैं बहुत ही गंदा हो गया है। तो अब जैसे कि हम अभी सोच रहे थे कुछ दिन पहले ही कि हम धोएं इसको, बट बारिश की वजह से हम नहीं धो पाए। तो इस बात का आप ध्यान रखिएगा कि बारिश ना हो, थोड़ा धूप रहना चाहिए तभी हम कम्बल को साफ़ करें, नहीं तो फिर ये दो तीन दिन सूखने में टाइम लग ही जाता है, है ना। तो देखिए फ्रेंड्स, हम क्या करेंगे, जैसे कि आज तो मेरे यहाँ बहुत अच्छा मौसम किया है, तो सोचे क्यों ना हम कम्बल को धो लें इसको। तो चलिए अभी हम दिखाती हूँ आप लोग को। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे Washing machine है, तो इसमें हम डाल दिए हैं पानी। तो इस बात का ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि आपका मशीन जो है ऑटोमेटिक होना चाहिए और इसे कितना वज़न का आपका मशीन है, ठीक है। जैसे कि आपकी आपका मशीन कितना वज़न ले सकता है, क्योंकि कम्बल जब जब भी हम सॉरी ब्लैंकेट जब भी हम धोते हैं तो वो बहुत भारी हो जाता है। पानी जब भी इसमें जाता है तो ये बहुत भारी हो जाता है, वज़न हो जाता है। तो पहले तो हम इसमें ईजी डाल दिए हैं, तो ईजी डालने से बहुत ही अच्छा होता है। और फिर आप सरफ भी डालना चाहते हो तो अच्छा क्वालिटी का सरफ हो, आप इसमें डाल सकते हो। तो देखिए इसमें थोड़ा सा सरफ भी डालना है, तो हम थोड़ा सा इसमें विनेगर भी डाल दिए थे और सरफ भी डाल दिए थे। तो देखिए हमें इसे क्या करना है, आधा हमें इसमें रखना है दबाकर और आधा जो है इसमें डालना है इस तरीके से। तो देखिए फ्रेंड्स, पूरा तो इसमें कम्बल नहीं जाएगा, खींचने का तरीका यही है, पूरा कम्बल आप इसमें मत डालो, आप आधा ही डालना, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से हमारा जो है, आज तो हम दो ब्लैंकेट धोए हैं, तो इस तरीके से आधा जो है हम इधर फंसा कर रखे हैं, दाब कर और पकड़ कर हम कितना रख पाएंगे इसको, है ना। तो आप क्या करो, आप उसमें डाल दो अच्छे से, उसके बाद जो है साइड में उसको डाल देने से ये नहीं इधर आएगा, ठीक है। और फिर आप कुछ भी काम कर सकते हो। फिर ये जब दस मिनट चल जाएगा आधा, उसके बाद हम आधा फिर इधर से इधर कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा आधा धोआ गया है, फिर हम दूसरा साइड वाला इसमें डाल दिए हैं, तो ये भी साफ़ हो गया है। देखिए कुछ इस तरीके से। तो हाँ फ्रेंड्स, ये जो है ब्लैंकेट बहुत ही गंदा हो गया था, तो देखिए आप कितना साफ़ हो जाएगा ये ब्लैंकेट जो है ना, बहुत ही अच्छा आसान तरीका से साफ़ भी हो जाएगा। और अभी हम आप लोग को दिखाती हूँ कि कितना अच्छा से ये साफ़ भी हो गया है। तो अब इसे क्या करना है, इस तरीके से निकाल लेना है।
तो देखिए इस तरीके से निकालने के बाद जब भी हमारा ये इस तरीके से पानी छू गया है तो इतना गंदा निकला है। देखिए दो ब्लैंकेट हम धोए हैं तो इतना गंदगी निकल ही गया है, तो गंदा तो हो ही गया है फ्रेंड्स, आप लोग सोच रहे होंगे। तो चलिए अब इसको पानी गिरा दिए हैं। उसके बाद हमें क्या किया है, पानी गिराने के बाद इस तरीके से मशीन में पानी को भर लिए हैं, ठीक है। और इसको हमें ऊपर नीचे ब्लैंकेट को करना है ताकि जितने भी हमारे ब्लैंकेट में गंदगी होगा वो सब इस तरीके से निकल जाएगा। तो देखिए एक बार तो हम गिरा चुके हैं पानी, उसके बाद हम दोबारा इसमें डाले हैं पानी। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से जो है हमारा साफ़ हो गया है। तो अब हम इसे पानी गिरा देना है, उसके बाद फिर हमें इसमें पानी डालना है। तो देखिए अब कितना क्लीन हो गया है ना, बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही अच्छे से ये साफ़ भी हो गया है। तो देखिए फ्रेंड्स ज़्यादा मेहनत नहीं लगा है और किस तरीके से हमारा ये ब्लैंकेट भी साफ़ हो गया है। तो अब हमें इसे क्या करना है, इस तरीके से निकाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स हो गया है ना, साफ पानी पूरा निकल चुका है अच्छे से। अब हमें इसे को निकालना है बाहर। तो निकालना बहुत मुश्किल है, है ना। तो देखिए अब इसे हमें किस तरीके से निकालना है, फिर हमें उसी तरीके से निकालना है इसको जिस तरीके से हम इसमें डाले थे साफ करने समय। तो देखिए हम पहले तो इसको इस तरीके से पकड़ कर ऊपर उठाना है और फिर इस तरीके से जो है साइड में रखते जाना है धीरे धीरे। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से साइड में हमें लटकाते जाना है और इस तरीके से पानी छूते जाएगा, उसके बाद फिर हम बाहर निकालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स हम यदि लॉन्ड्रिंग में देते हैं इस तरीके से तो क्या होता है कि खर्चा तो बहुत ही हो जाता है ना, पाँच छः सौ रुपया तो लग ही जाएगा सब साफ करने में इसको, जब हम बाहर देंगे इसको धोने के लिए। तो तो देखिए फ्रेंड्स ये तो हम घर पे बचा ही लिए हैं और इस तरीके से हमारा जो है ब्लैंकेट साफ़ भी हो गया है। तो आज तो हम दो कम्बल साफ़ किए थे फ्रेंड्स इस तरीके से, तो आप भी घर पे इस तरीके से कर सकते हैं साफ़। तो I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा फ्रेंड्स। तो लाइक सब्सक्राइब शेयर करना और कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताना फ्रेंड्स। मिलती हूँ कल का वीडियो।